एक शब्द जो आधुनिक जीवन शैली का हिस्सा बनता चला जा रहा है, तनाव। कामकाज में भागदौड़ निकल कर आई तो हम ये कहते हुए प्रतीत होते हैं कि तनाव बहुत है। रिश्तों के अंदर समय नहीं दे पाए या अगला व्यक्ति हमको समझ नहीं पा रहा है और उस वजह से एग्रेसिव हो रहा है, वहाँ पर भी हम ये कहते हैं कि स्ट्रेस बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्या करें। व्यापार के अंदर फाइनेंशियल बर्डन्स बनी हुई है, कुछ भी नया सोचने का मौका ही नहीं मिल पा रहा है, वहाँ पर भी हम ये कहते हैं कि अभी तनाव बहुत ज़्यादा है, इस स्थिति से निकलेंगे तो थोड़ा रिलीफ की ओर जा पाएंगे। अब यहाँ इस तनाव नामक शब्द को दो स्थितियों के अंदर देखने की आवश्यकता है। एक वो तनाव जो वास्तविक हदों में यहाँ पर साथ में बना हुआ है, इसका स्पष्ट अर्थ ये है कि हमको इतने कार्य सौंपे गए हैं जो कि समय की स्थितियों के अंदर और तय सीमाओं में पूरे हो ही नहीं सकते, न उतनी टीम साथ में है, न उतने हमारे पास में संसाधन के आधार हैं, इसी वजह से एक स्ट्रेस निकल कर आ रहा है। तो वहीं पर हमको नौकरी पेशा जीवन के अंदर कुछ लोगों के द्वारा नकारात्मक बातें सुनने को मिली, ले ऑफ हो रहे हैं, ट्रांसफर्स हो रही है, आपके बारे में वो व्यक्ति विशेष ये कह रहा था, आपके लिए कॉन्स्पिरेसी क्रिएट करने का प्रयास किया जा रहा है, ये सारे ही शब्दों का जो ताना बाना हमारे इर्द गिर्द घूमता है और हम उसको स्वीकार करते हैं, ये जबरदस्ती के तनाव हम अपने जीवन के भीतर लेकर चलने वाले होते हैं। छह महीने पहले कोई ऐसी बात आपसे कही गई थी और आज पुनः आप उसको रिव्यू करने की ओर जाते हैं तो ये मालूम चलता है कि ऐसी सारी ही बातें जो हमारे साथ में कही गई थी या हमको जोड़कर हमारे सम्मुख रखी गई थी, उसका कोई भी आधार प्रमुख तौर के ऊपर नहीं था। तो उस स्थिति में भी व्यक्ति विशेष एक तरह से जबरदस्ती के तनाव के साथ में चल रहा होता है। और जब हम श्रेणीबद्ध आधार के साथ में इन तनाव की स्थितियों को देखते हैं तो जीवन को खुशहाली की ओर लेकर जाने वाले होते हैं। जबरदस्ती ऐसे परोसे जा रहे तनाव से हम कितना दूर हैं और जो वास्तविक तौर के ऊपर तनाव है उसको हम कैसे मैनेज कर रहे हैं। और जब भी ये दोनों ही तनाव के स्तर मिश्रित होते चले जाते हैं, व्यक्ति खुद को और ज्यादा फ्रस्ट्रेट करने की ओर आता है। आप देखिए, कामकाजी जीवन के जो पूरे ही बोझ है वो साथ में जुड़े हुए हैं और वहीं पर कोई व्यक्ति ऑफिस पॉलिटिक्स के साथ में आपको लेकर चल रहा है, दिमाग का एक कोना उस बात के साथ में लगा हुआ है कि कैसे जवाब देंगे, वाकई में ले ऑफ की पोजीशन तो नहीं है, वाकई में कोई ऐसी डिस्टर्बेंस की अप्रोच तो नहीं बनी हुई है, और साथ ही साथ में हम अपने कामकाज पर भी पूरा ध्यान केंद्रित करने का प्रयास कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं ध्यान केंद्रित करने का, किंतु यहां हम सफल सिद्ध हो रहे हैं तनाव को हासिल करने के अंदर। इसी वजह से व्यक्ति अपने भीतर की संरचनाओं के अंदर तथाकथित तौर के ऊपर ऐसे परोसे जा रहे तनाव से कितना दूर है, वहीं से उसके लिए विजय की आधारशिला कामकाज के अंदर निकल कर आती है। पारिवारिक जीवन के अंदर एक्सटेंडेड फैमिली में किसी व्यक्ति विशेष ने आपके बारे में कहा कि इस तरह की राय शुमारी आपके बारे में बन रही थी, अब आप वहां उग्र होने लगते हैं, जब आपकी तैयारी करने लगते हैं, जबकि उस व्यक्ति की बात को इग्नोर किया जा सकता था। किसी फैमिली फंक्शन के अंदर लंबे समय से लोगों से मुलाकात हो रही है, पारिवारिक जनों से मुलाकात हो रही है, किंतु हमारे सबकॉन्शियस के अंदर एक ही बात गुम रही है, ऐसा कहा तो कहा क्यों। अब वो तनाव साथ में है, जो वहां खुशहाली हासिल होनी चाहिए थी, जो वहां मन के भीतर आनंदित करने का वातावरण साथ में होना चाहिए था, उसकी जगह है वो व्यक्ति कब मिलता है, कब हम उसको इनडायरेक्ट और डायरेक्ट अप्रोच में जवाब देने की ओर जाते हैं, वहीं से अपनी सोच की स्थितियों को लेकर चलने वाले होते हैं। तो ऐसे स्तर पर जो भी तथाकथित तनाव जीवन के भीतर जुड़ रहे हैं वो अधिक डिस्टर्ब करते चले जाते हैं, और जो यहां पर दूसरे स्तर पर वास्तविक तनाव है उनके साथ में ऐसे तथाकथित तनाव घुल मिलकर हमारे लिए एक मेजर और पीक ऑफ द फ्रस्ट्रेशन का बेस क्रिएट करने वाले होते हैं। इसी वजह से स्वयं को समझाने की आवश्यकता है कि ऐसी सारी स्थितियों के अंदर खुद को किस तरह से हम संभाल कर चलने वाले होते हैं। लोगों की बातों के द्वारा मिल रहे तनाव से हम जितना दूर हैं उतना ही वास्तविक हद के अंदर एग्जिस्टिंग बेस में जो स्ट्रगल चल रहा है उस पर हम फोकस कर पाते हैं। ये प्रक्रिया है, ये अभ्यास का माध्यम है जिसके साथ में जीवन चलता है तो स्पष्टता और सहजता लेकर आने वाला हो जाता है। इस एक बात पर गौर करने की आवश्यकता होनी चाहिए और कहीं ना कहीं हम भी इस विभेद को अपने साथ देखने वाले जरूर हों। ये एक व्यवहारिक स्तर की चर्चा, और इससे आगे बढ़कर यदि हम ज्योतिषीय आधार के साथ में इसी विषय को लेकर चलें, आप देखिएगा बृहस्पति बुध यदि साथ में होंगे, चंद्रमा और बुध की स्थितियां यदि साथ में होंगी, चंद्रमा बुध और बृहस्पति का आधार यदि साथ में जुड़ा हुआ होगा और वहीं पर बुध और राहु का जड़त्व बना हुआ होगा, बुध और केतु की स्थितियां यदि साथ में होंगी, केतु और मंगल का आधार यदि साथ में होगा, ऐसे ग्रहों की महादशा और अंतरदशा यदि साथ में चल रही होगी, तो व्यक्ति अपने स्ट्रेस को मैनेज करने के अंदर बहुत ज्यादा परेशानियों का अनुभव करता है। छोटी छोटी बातें घिर कर मन के भीतर एक ऐसा आवरण बना देती है जो व्यक्ति को निराशाओं के भंवर के अंदर लेकर जाने वाली होती है। बृहस्पति जहां पर ज्ञान के अधिपति, बुध जहां मानसिक चेतना के अधिपति, इन दोनों ही ग्रहों का युति संगत आधार और वहीं बृहस्पति में बुध की महादशा और अंतर्दशा का परिवर्तनीय क्रम जब साथ में चल रहा होता है तो आप ये गौर करेंगे कि ऐसी पोजीशंस के अंदर व्यक्ति बहुत ज्यादा विचारशील हो जाता है। प्रत्येक बात के साथ में सोच को लेकर चल रहा है, ये कार्य नहीं हुआ तो क्या करेंगे, उस व्यक्ति के पास में पहुंचे, उसने मुलाकात की या फिर मुलाकात के साथ में उसको कन्विंस नहीं कर पाए तो क्या करेंगे, मुलाकात ही नहीं हुई तो क्या करेंगे। बेसलेस एजम्पशंस के साथ में चलना और उसके साथ में खुद को परेशान करते चले जाना, ऐसे माध्यम कई बार रहते हैं। इसी वजह से ऐसे शत्रु ग्रह जो चंद्रमा और बुध के आधार के साथ में, बृहस्पति के आधार के साथ में बने हो, तो वो सबसे ज्यादा व्यक्ति की सोच को विचलित करने वाले होते हैं। इसी वजह से हम ये क्लैरिटी अपने साथ में लेकर चलने का पूरा पूरा प्रयास करने वाले हों कि कोई ऐसे ग्रह की महादशा और अंतर्दशा तो नहीं चल रही है, ये ग्रह कहाँ किस स्थिति के साथ में विद्यमान है। चंद्रमा बुध सेकंड हाउस के अंदर हो गए तो वाणी कई बार रिएक्टिव हो जाती है या फिर व्यक्ति इतना शांत हो जाता है कि भीतर ही सारी की सारी फ्रस्ट्रेशन को भरकर रखने वाला होता है। वहीं बृहस्पति और बुध की स्थितियां दशम भाव के साथ में जुड़ गई, अब प्रत्येक निर्णय के साथ में अब निर्णय पहले निकल कर आते हैं। कार्य सामने है, पूर्ण हो सकता है, हम रुके हुए हैं, किस तरह जाएंगे। और फिर व्यक्ति यही कहता हुआ प्रतीत होता है कि न जाने कितने मौके जीवन के अंदर आए, पश्चाताप के सिरे साथ में खड़े रह गए। तो इसी वजह से हम यदि किसी भी ऐसी युति संगत आधार को जो नकारात्मकता को प्रदर्शित करने वाली होती है, ऐसी स्थितियों से संभलते हैं तो खुद के जीवन को काफ़ी हद तक सहजता भी देने वाले हो जाते हैं। ये एक स्पष्टता है जिसको जीवन के भीतर हम लेकर चलें तो काफ़ी हद तक सहूलियत सामने आ सकती है। हम यहाँ आपके सम्मुख इन सारी ही चर्चाओं के बाद में 2 जनवरी 2022 का dainik rashifal रखने का क्रम शुरू करने वाले होंगे। चंद्रमा की स्थितियां धनु राशि स्थान में प्रवेश कर चुकी हैं, तो वहीं मूल नक्षत्रीय परिधि आधार मौजूद है। पौष मास कृष्ण पक्ष, तो साथ ही साथ में सूर्यदेव की स्थितियां धनु राशि स्थान में ही गमन कर रही है। रविवार है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। इस वर्ष का प्रथम रविवार और जो समय घर परिवार के साथ में आपके लिए बीतेगा, मन को सुकून की स्थितियों से लबरेज करने वाला होगा। आध्यात्मिक चिंतन का प्रवाह आप महसूस कर पाएंगे। घर परिवार के सहयोग की वजह से जिन कार्यों को पूर्ण होना था और सभी के सम्मिलित नहीं हो पाने के कारण वो कार्य अभी तक अधूरा था, उसकी पूर्णता के अंदर आप एक सेतु बनकर आगे बढ़ने वाले और कामकाज को बढ़ाने वाले हो सकते हैं। यहाँ हायर एजुकेशन संबंधी बेस के अंदर पॉजिटिविटी आपके लिए लगातार बनी रहने वाली होगी, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। विद्यार्थी वर्ग के लिए जो एक सकारात्मक सिरा सम्मुख मौजूद होना चाहिए वो भी बहुत अच्छे से संप्रेषित आधार को निर्मित करता चला जा रहा है। आप ये देखिएगा कि यात्राओं से संबंधित कामकाज के अंदर जिस सफलता को आप अपने साथ में जोड़कर देखना चाह रहे थे उसकी पूरी पूरी और भूरी भूरी संभावनाएं साथ में बनी हुई है। वाणी अधिकार के साथ में आपको लेकर चल रही है। किसी भी व्यक्ति विशेष की प्रशंसा का मौका मिलता है तो आप वहां से बिल्कुल भी दूर हटने वाले नहीं हो। मन में कोई भी विचार नहीं लेकर आए, किसी से कोई भी कार्य बढ़िया तरीके से पूर्ण होता हुआ मिला है, प्रशंसा भरे शब्दों के साथ वहां तक आप चलने का प्रयास जरूर करें। वहीं वृषभ राशि के लिए जो भी कामकाज यहाँ पर भाग दौड़ के साथ में और समय की बद्धताओं के साथ में जुड़े होते हैं वहां डिस्टर्बेंसेस आ सकते हैं, उससे संभलने का प्रयास करें। स्वास्थ्य संबंधी सिरे के साथ में कमर दर्द से संबंधित परेशानी और जो मस्क्यूलर पेन की अन्यत्र स्थितियां होती है उनसे संभलना अतीव आवश्यक रहेगा। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा और वहीं पारिवारिक जनों के साथ में रिश्तों की बुनियाद के अंदर जो अपनत्व जागृत होना चाहिए उसको भी अपने साथ में लेकर चलने का प्रयास करें। खर्चों पर नियंत्रण रखते चले जाइएगा आप। और वहीं पर आप यदि यहाँ पर किसी नए कामकाज की शुरुआत कर चुके हैं, फ्रस्ट्रेशन के अंदर कोई भी निर्णय को पुनः बदलने के बारे में बिल्कुल भी आप सोचने वाले नहीं हो। यहाँ पर जो स्वास्थ्य संबंधी आधार में कमर दर्द से इतर यदि हम बात करते हैं तो वायु जनित विकार भी परेशान करने वाले हो सकते हैं, उनसे संभलिएगा। विद्यार्थी वर्ग को यहाँ डिस्ट्रैक्शन मिल सकता है। वहीं किसी रिलेशन के साथ में आप हैं, किसी भी तरीके की कमिटमेंट की अप्रोच इंस्टेंट बेस पर सामने आ रही है, वहां से दूर रहना आवश्यक। व्यापारिक जीवन के अंदर और रुपए पैसे के बड़े लेन देन से संभलने की जरूरत यहाँ आपको रहेगी। वहीं मिथुन राशि, व्यापारिक जीवन में यह समय अंतराल आत्मविश्वास के साथ में आपको लेकर चलने वाला होगा। और वहीं सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि किसी व्यक्ति विशेष से आपको निर्णायक डील की ओर जाना है। दोपहर का समय अंतराल रविवार के दिवस में अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा। दूसरे लोग जहां आलस्य के साथ में है, दूसरे लोग किसी और शंका के साथ में है, उसके ही समाधान के अंदर लगे हुए हैं, आलस्य की प्रवृत्तियों के साथ में साथ में कल और परसों पर कामकाज को टाल चुके हैं, वहीं आप इस मौके को साथ में जोड़ते हैं और वहीं से अपने भाग्य को एक अलग आजमाइश देते हैं। इस स्थिति के साथ में आप चलें। मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में मशीन संबंधी स्थितियों का और जो लोगों को मैनेज करना होता है, इन दोनों ही प्रक्रियाओं का प्रमुख तौर पर आप ख्याल रखिएगा। लीड फ्रॉम द फ्रंट की जो एग्जाम्पल को एस्टेब्लिश करके चलना होता है, वहां पर भी आपको काफी हद तक जद्दोजहद करनी पड़ सकती है, इससे हम इनकार नहीं करेंगे। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में यह दिवस विशेष आपके लिए बेहतर। स्वास्थ्य में गृहस्थ पक्ष का काफी हद तक ख्याल रखें, तो वहीं संतान पक्ष की ओर से संध्या समय के बाद में बेहतर खबरें मिलने की उम्मीद पूर्णतया यहाँ पर रहने वाली होगी। भूमि संबंधित कामकाज में जो चर्चाओं की प्रक्रिया होती है उसको यहाँ मिथुन राशि के जातक आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। 2 जनवरी के इस समय में आपके लिए यहाँ नौकरी पेशा जीवन में आकस्मिक स्तर पर कोई भी कामकाज निकल कर आता है तो वहां पर भी खुद को पूर्णतया जोड़कर रखने की आवश्यकताएं रहेंगी, यानी कि रिएक्टिव नहीं हो, ये नहीं सोचें कि अवकाश के दिन भी कामकाज सामने है, हमारी भूमिका है, हमारी जिम्मेदारी हम निभाएंगे और आगे बढ़ेंगे। ये एक मूल मंत्र आप अपने साथ रखिएगा। कर्क राशि, प्रथमतया स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों के अंदर आपको मौसम जनित बीमारियों से और साथ ही साथ में जो यहाँ माइग्रेन से रिलेट करती हुई प्रॉब्लम्स होती है उनसे बचने की जरूरत रहेगी। खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करना आवश्यक है। प्रोएक्टिव रहकर वहां अपनी विचारधारा को लेकर चलिएगा। और वहीं ये निवेदन करेंगे हम आपसे कि ये जो समय है शत्रुवत आधार को निर्मित कर सकता है। अपनी बातचीत के अंदर कोई भी कॉन्ट्राडिक्शन को क्रिएट करने से आप बचिएगा। यहाँ पर व्यापारिक जीवन के साथ में बड़े निर्णय लेने की जो प्रक्रियाएं होती है वो भी तीव्रगामी होकर सामने निकल कर आ सकती है, किंतु रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी बरतिएगा। शाम के समय के साथ एक और बात आप ख्याल रखने वाले हों कि आप यदि किसी भी एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में जुड़ाव रखते हैं, इंस्टेंट अप्रोच के अंदर कोई भी डिसीजन की एक तरह से अप्रोच सामने आती है तो कैसे उसको हम यहाँ पर हैंडल करने वाले होंगे, क्या एक से दो दिनों के अंदर उस कार्य को टाला जा सकता है, एक बार समझा जा सकता है स्थितियों को, ये प्रक्रिया अपने साथ आप जरूर रखने वाले हों। ये एक निवेदन आपसे हम करेंगे। और वहीं पर मित्रों के साथ में जो यहाँ पर एक सपोर्ट का बेस आपके द्वारा उनको मिलना चाहिए, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा आप ध्यान केंद्रित कीजिएगा। कामकाजी जीवन से उतर वहाँ पर भी फोकस करने की रिक्वायरमेंट आपको रहेगी। सिंह राशि, व्यापारिक जीवन के अंदर लाभ के सिरे आपके साथ आज बने हुए हैं। इसी वजह से अवकाश के दिवस में भी भागदौड़ को अपने साथ में लेकर चलते चले जाइएगा। ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि इस समय की प्रक्रियाओं के अंदर शिक्षा संबंधित कार्यक्षेत्र के साथ में आपका जुड़ाव, बड़े निर्णय आपके हौसले में बढ़ोतरी करने वाले होंगे, सफलता के नियामक आधार को भी आपके सम्मुख रखने वाले हो सकते हैं। और वहीं पर सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि अपनी क्षमताओं के अनुसार ही कामकाज में बढ़ने वाले हों आप। दोपहर के समय अंतराल के अंदर यात्रा संबंधी कामकाज को बढ़ाना अधिक हितकामी रहेगा। भूमि संबंधित कार्यों में निर्णय की प्रक्रियाओं को यहाँ आगे बढ़ाने से अभी भी रोकने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। किसी भी तरीके की कॉन्ट्राडिक्शन की अप्रोच गृहस्थ पक्ष और संतान पक्ष के साथ में सामने आ रही है, वहां रुक जाना, एक बार अपनी वार्तालाप को पॉज दे देना, और किसी भी अप्रोच को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करना, यह आपके लिए बेहद ज़रूरी रहेगा। रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर बेटरमेंट की अप्रोच, स्वास्थ्य के अंदर मजबूती की जो एक तरह से प्रभावित स्थितियां होती है वो आपको आगे बढ़ाने वाली रहेंगी। मानसिक तनाव जो घर किए हुए थे अब उनसे आप धीरे धीरे मुक्त होते चले जा रहे हैं। सर्वांगीण लाभ की परिधियों के अंदर भी यहाँ आपके लिए वृद्धि, यानी जिस जिस कामकाज के अंदर जैसे जैसे आपने बढ़ने की शुरुआत की है वहीं से व्यवस्थित वृद्धि आपके सम्मुख निकल कर आने वाली हो सकती है। इसमें कोई भी डाउट आप रखने वाले नहीं हो। और वहीं सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ पर हृदय जनित रोगों से जो दुविधाएं बनी हुई थी, आपने अब जो रूटीन अपना लिया है उसको बिल्कुल भी आप ड्रॉप करने वाले नहीं रहें। वहीं कन्या राशि, प्रथमतया आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं तो उस लिहाजा ये समय आपके लिए सपोर्टिव रहेगा। फ्लेक्सिबिलिटी के अप्रोच को अपने साथ में अपना कर चलना बेहद ज़रूरी है। और यहीं पर जो तकनीक से संबंधित कामकाज होते हैं, इसी समय अंतराल के अंदर प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर बड़े निर्णय की ओर आपको जाना रह रहा है, तो वहां पर भी अपनी अप्रोच को आप कैसे एस्टेब्लिश करेंगे, इस एक फ्रेम पर आप फोकस करके चलिएगा। बड़े निर्णय की आधारशिला यदि यहाँ रखी जाती है तो जीवन के जो भी महत्वपूर्ण परामर्शदाता हैं उनसे चर्चा करते चले जाइएगा। कन्या राशि के जातकों के लिए यहाँ पर जो कमीशन संबंधी कामकाज होते हैं, लंबे समय से आप कहीं पर भी प्रयास कर रहे थे, आज उन प्रयासों में सफलता का पहला सिरा आप देखना चाहते हैं, उसकी शुरुआत यहाँ आपके सम्मुख आ सकती है। इस एक बात पर आप फोकस करते हुए चलें। और वहीं कन्या राशि के जातकों के लिए एक महत्वपूर्ण बात और यहाँ सामने रहेगी कि माता की जो स्वास्थ्य की स्थितियां आपको लंबे समय से परेशान कर रही थी, आप डायग्नोस करवाने के अप्रोच की ओर जाते हैं, ट्रीटमेंट की ओर जाते हैं और वहां से जो सुधार आप देखेंगे, मन को तसल्ली के एक तरह से आधार मिलते चले जाएंगे। वहीं तुला राशि, प्रथमतया यह नौकरी पेशा जीवन के अंदर जो अवसर सुगमता के साथ सम्मुख नहीं जुड़ पा रहे थे, वहां पॉसिबिलिटीज काफी हद तक बेहतरी को दर्शाती चली जा रही है। इसी के साथ में यात्रा संबंधी कामकाज में आपके लिए तीव्रता बनी रहेगी। अपनी प्रायोरिटी को डिसाइड करके चलिएगा, अन्यथा समय काफ़ी हद तक ज़ाया हो सकता है और उसके साथ में शाम के समय पश्चाताप ही जुड़े रहने वाले होंगे। ऐसी प्रक्रियाओं से संभलने की ज़रूरत है। और वहीं आपके लिए आध्यात्मिक चिंतन की स्थितियां रविवार के दिवस में बहुत अच्छे से मौजूद। यहाँ जो कार्य और जो एक तरह से लोगों का साथ आपको मिल रहा है, यानी कि कार्य की स्थितियां भी मिल रही है और लोगों का साथ भी है, तो इसे एक अवसर माने और जिस तरह से खुद को आप जोड़कर स्वयं को संगठित रखकर कामकाज की पूर्णता लेकर आएंगे वो बेहतरी रहेगी। राजनीतिक क्षेत्र के अंदर हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्तियों को एक तरह से नाम की जो स्थितियां होती है वो मिलने वाली हो सकती है। व्यापारिक जीवन के साथ में चलते हुए ये ध्यान रखिएगा कि सुबह सुबह का समय अति महत्वपूर्ण है। जितना आप स्ट्रक्चर्ड बेस के साथ में अपनी पोजीशंस को एस्टेब्लिश करेंगे उतने ही बेहतर परिणामों की प्रतिध्वनि आप यहां प्राप्त करते चले जाएंगे।
यहाँ दोस्तों के साथ में जो भी समय बीतेगा, जो वर्ष की प्रक्रियाओं के अंदर आपको बड़े निर्णय लेने होते हैं, वहां पर सहजता देता चला जाएगा। इसमें कोई भी इनकार करने वाली बात दूर दूर तक भी नहीं है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यहां पर घर परिवार की ओर से मानसिक तनाव निकल कर आ सकते हैं। उनसे कैसे हम डील कर रहे हैं, इस एक मेजर अप्रोच पे फोकस करते हुए आप चलें। और वहीं मस्क्यूलर पेन से संबंधित स्थितियां जो लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी, वहां से भी खुद को एक तरह से प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट की ओर जरूर आपको लेकर चलना चाहिए। स्वयं को वाणी पर नियंत्रण रखने के साथ में जो अपनत्व के भाव प्रोफेशनल लाइफ के अंदर रखने होते हैं, उस एक बेस को भी अपने साथ आप जरूर जोड़कर रखने वाले रहें। ये एक निवेदन आपसे हम करेंगे। इसी समय अंतराल के अंदर एक जो महत्वपूर्ण बात और निकल कर आती है वो ये है कि आप मेटल संबंधी कामकाज में अगले पूरे ही सप्ताह के साथ में निवेश की प्रक्रियाओं को लेकर चलना चाहते हैं, शेयर मार्केट में कैसे इन्वेस्टमेंट की ओर बढ़ेंगे उसके बारे में आप थॉट प्रोसेस को लेकर चलना चाहते हैं, उस हिसाब से भी ये दिवस विशेष आपके लिए काफ़ी हद तक अच्छा कहा जाएगा। वृश्चिक राशि के जातकों को चाहिए कि जब धनागमन हो तो आकंठ की स्थितियों को स्वयं के साथ में आप बिल्कुल भी जोड़ने वाले नहीं हो, उससे पूर्णतया मुक्त रहकर चलने का प्रयास करें। यहाँ पर आपके लिए तकनीक संबंधी कामकाज के अंदर जो एक डेवलपमेंट वाली अप्रोच होती है वो इंस्टेंट बेस पर निकल कर आ सकती है। यानी किसी कार्य के अंदर आपने जो आजमाइश की थी, किसी व्यक्ति विशेष से मिले थे, फ्रीलांसिंग जैसे किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव रहा है, प्रोजेक्ट नहीं मिल पा रहे थे, वहाँ पर भी ये समय आपके लिए संभावनाओं के सिरे को अलग तरीके से रखता चला जा रहा है। वहीं धनुराशि, चंद्रमा धनु राशि में ही चलायमान, व्यापारिक जीवन के अंदर यहाँ पर नए अनुबंध आपके साथ में जुड़ सकते हैं और जो व्यापारिक साझेदारियों के अंदर मनमुटाव बने हुए थे उनको किस तरह से दूर किया जा सकता है, इस एक हद पर भी स्वयं को आप जोड़कर रखिएगा। धनु राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ पर जो भी आप निर्णय लें उसमें गृहस्थ पक्ष को सम्मिलित करने वाले जरूर हों। एकल बूते नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन का, व्यापारिक जीवन में परिवर्तन का निर्णय लेना आपके लिए कहीं ना कहीं मानसिक तनाव को लेकर आ सकता है, उससे आप संभलिएगा। भाग्य का सहयोग बहुत अच्छे से आज पूरे ही दिन मौजूद है। जहां दूसरे लोग कामकाज के अंदर आलस्य में हो, आप अपनी स्ट्रेटेजी को प्रिपेयर करके आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हो, इस एक मूल मंत्र के साथ में बढ़ना काफी हद तक जरूरी रहेगा। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए अवसरों की स्थितियां तेजी से बनी हुई और वहीं कोई भी डिसाइसिव मीटिंग की अप्रोच सामने आ रही थी, मन के भीतर एक घबराहट भी बनी हुई है, किस तरह से खुद को प्रेजेंट करेंगे। आज रविवार के दिन ऐसी पोजीशंस निकल कर आ चुकी है, कहीं पर भी आप खुद को तनावग्रसित नहीं करें, नैसर्गिक आभा के साथ में चलने का प्रयास करें।
यहाँ बेहतर परिणाम आपके सम्मुख रहते हुए नजर आएंगे। और वहीं जो लेखन संबंधी कामकाज है जिसके अंदर आपके लिए अभी तक इतनी पॉजिटिविटी नहीं बन पा रही थी, वहाँ पे भी आप एक बेहतर फ्रेम को अपने साथ में एस्टेब्लिश करने वाले होंगे। आप किसी भी रिलेशन के अंदर चल रहे हैं और जो छोटी-छोटी बातें आपके मन को व्यथित कर रही थी उससे कैसे मुक्त होकर आप आगे बढ़ेंगे, ये प्रक्रिया भी अपने साथ आप जरूर जोड़िएगा। वहीं मकर राशि, प्रथमतया खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखने का प्रयास आप करते चले जाइएगा। साथ ही साथ में यात्राएं आकस्मिक स्तर पर निकल कर आती हैं तो उनके प्रयोजन क्या है, क्या स्पष्टता साथ में जुड़ी होगी, किस तरह से हम उनको अपने जीवन के भीतर देखने वाले हों, ये सारे ही स्वरूप यहाँ एक बार आप स्पष्ट तौर पर लेकर ज़रूर चलें। मकर राशि के जातकों से निवेदन कि कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में बहुत पहले मलमास के पहले शुरुआत हो चुकी थी, अब पुनः वो कार्य सम्मुख आया है तो वहां शुरुआत करने में इतनी हिचकिचाहट रखने की आवश्यकताएं नहीं है। दरबार गति से आप बढ़ सकते हैं, किंतु खर्चों के प्रवाह यहाँ जैसा हमने आपको बताया तीव्रगामी रहेंगे। जो शत्रु हैं, जो कई बार कलीग्स की शक्ल के अंदर होते हैं, हम उनको पहचान नहीं पाते। कई बार कॉम्पिटिटर्स की अप्रोच के साथ में होते हैं, हम उनको भी नहीं पहचान पाते। अपनी पूरी ही जो स्पष्ट निगाह होती है ऐसे लोगों के साथ में रखकर चलने का प्रयास कीजिएगा, जिससे कोई भी व्यक्ति हितों को नुकसान पहुंचाने वाला नहीं हो। और वहीं मकर राशि के जातकों को चाहिए कि जब भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है तो स्वयं को आप ज़बरदस्ती विचलित करने से बचिएगा। यानी कि कामकाज के अंदर ज़बरदस्ती हम फ्लो का एस्टेब्लिश कर रहे हैं किंतु परिणामों की प्रतिध्वनि नहीं है। ऐसी स्थितियों से संभलना अतीव आवश्यक आपके लिए रहेगा। और वहीं ये निवेदन है आपसे कि खान पान पर आज नियंत्रण रखिएगा। कुंभ राशि के लिए ये समय विशेष लाभ में वृद्धि कर रहा है, सुकून में भी वृद्धि कर रहा है। जो भी समय यहाँ घर परिवार के साथ में, दोस्तों के साथ में बीत रहा है या फिर एकांत में भी बीत रहा है, मन को संतुष्टि के प्रखर आधार देने वाला होगा। और साथ में ही कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि इस समय में आप अपने धैर्य के साथ में चलते हुए जो भी सम्मुख आता है उसकी स्वीकारोक्ति को स्थापित करते हुए चलिएगा। यहाँ ये निवेदन है कि जो माता-पिता के साथ में गृहस्थ की वजह से कोई भी तनाव के क्षण सामने थे, कैसे उससे आप बाहर निकलेंगे उसके बारे में विचार करने की ज़रूरत रहेगी। सर्वांगीण लाभ के साथ ही साथ में भाग्य का सहयोग है, इसी वजह से ये दिवस सफलता के अतिरेक को सम्मुख लेकर आ सकता है। विदेश संबंधी कार्यों के अंदर भी खुद को और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप लेकर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। और यही वो समय अंतराल है जहां तकनीक संबंधी जो भी जानकारी आप अधिक स्तर पर जुटाने वाले होंगे वहां से और अधिक बेहतरी निकल कर आ सकती है। लोगों की सलाह जो आकस्मिक तौर पर मिलती है और हम उसको दरकिनार कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ऐसी प्रवृत्तियों से भी आप बचने का प्रयास करते चले जाइएगा। और वहीं कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ पर आप यदि कोई भी हैबिट को डेवलप करना चाहते हैं और वर्ष की शुरुआत का इंतजार कर रहे थे, आज उस इंतजार को समाप्त कीजिए और उस ओर बढ़ने की प्रक्रियाओं को धारण कीजिए। यही आपकी संकल्प शक्ति का एक प्रमुख आधार रहेगा। वहीं मीन राशि के लिए यहाँ आजीविका के जो नए माध्यम हाल ही में विकसित हुए थे वहां से और अधिक तीव्रता निकल कर आ सकती है। इसी के साथ में आप ये भी देखें कि प्रबंधन संबंधी कामकाज में श्रेष्ठता के आधार बने रहने वाले होंगे और वहीं मानसिक सुख की स्थितियों के अंदर वृद्धि के सिरे आपके लिए बहुत अच्छे से सम्मुख हैं। कोई भी इंटरव्यू कॉल अनौपचारिक तौर पर सामने आता है, कोई व्यक्ति विशेष मुलाकात कर रहा है किंतु उसकी जो उद्देश्यपरक स्थितियां हैं वो बहुत अलग हैं, तो अब कैसे हम वहां से अपनी पॉसिबिलिटीज को क्रिएट करेंगे, ये जानने और समझने की जरूरत पूर्णतया बनी हुई है। मीन राशि के जातकों के लिए यहाँ पर यात्राओं के साथ ही साथ में जो सुखद आधार होने चाहिए वो भी निकल कर आने वाले होंगे। पैतृक स्तर के ऊपर कोई भी विवाद चल रहा था किंतु अब उसके सॉल्यूशन का बेस सामने बन रहा है, तो कैसे वहां पर हम खुद को अधिक स्तर पर जोड़कर उस सॉल्यूशन के अंदर भी अधिक पॉजिटिविटी लेकर आ सकते हैं, ये प्रयास आप करते चले जाएं। पराक्रम के अंदर आपके लिए वृद्धि है तो वहीं पर जो धनागमन की संभावना है वो इस दिवस विशेष के अंदर आपके लिए बेहतर तरीके से बढ़ती चली जा रही है। इसमें कोई भी डाउटफुल अप्रोच आपके सामने रहने वाली नहीं है, ये भी स्पष्टता आप जरूर रखें। तो ये था दो जनवरी दो हज़ार बाईस का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर आपके सम्मुख हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।